कोरोना महामारी से निपटने के लिए सरकार की ओर से हर संभव प्रियास किये जा रहे हैं। अलवर में भी कोरोना की हर परिष्टिती से निपटने के लिए जिला प्रशासन ने आवशक इंतजाम किये हैं। जिला कलेक्टर की ओर से कोरोना को लेकर लगातार समिक्षात्मक बैठक की जा रही है। जिला कलेक्टर इंदरजीत सिंग ने बताया कि अलवर में अब तक 1300 से अधिक लोगों के सेंपल लिये जा चुके हैं। इन में से करीब 1000 से अधिक की जाच रिपोर्ट आ चुके हैं। इन में से 5 कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। वहीं SMS में भरती इन पॉजिटिवों में से कई स्वस्थ भी हो चुके हैं। हमने तकरीपन 1300 से जादा अभी तक टेस्ट सेंपल लिये हैं। जैसा कि आप सभी को विधित है कि अभी तक कुल संख्या जो है वो साथ लोग पॉजिटिव आए हैं। उन में से भी काफी हमारे साथ ही ऐसे हैं जो आल्मूस्ट करोना नेगेटिव की स्टेज में आ चुके हैं। और उनको बहुत जल्द SMS अस्पिताल प्रिशासन ज्वारा घोशित करते हुए अधिकारिक रूप से उनको वरपिस भेजने की तैयारी चिल रही है। उसके साथ साथ जिला प्रिशासन को तकरीबन क्वारेंटाइन की विवस्ताइं सुनिशित करने के लिए कहा गया है। तीन हजार बेट्स जो हैं हम लोग क्वारेंटाइन के लिए मेंटेन कर रहे हैं। SDOs अपने स्तर के उपर उसके नूडल अधिकारी हैं। सभी प्रकार की विवस्ता हैं। जाहे वहाँ पे सेक्यूर्टी की बात हो, क्लीनिंग की बात हो, या बाकी विवस्ता हैं। उन सब चीजों की नूडल है। खबर जोदपूर के लूनी से हैं जहां एवन टीवी ने सामाजिक सरोकार निबाया है।